हेलो एवरीवन वेलकम तो ओर यूट्यूब चैनल इंजिनिरिंग उनिवर्सिटी पावर्ड पाइ सिविल गुरुजी और मैं लेक्चरर सेलेश्ट कुमार अर्यानों आप सभी एक बाद फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल में तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है टेस्ट ऑफ सिमेंट मतलब किस किस टाइप के और कितने टाइप के टेस्ट होते हैं आपके सिमेंट के लिए आज हम उसके बारे में जानेंगे तो बेसिकली मैं वो सब चीज़ स्टार्ट करने से पहले आपको यह बोलना चाहता हूं कि आपको यह वीडियो पूरी देखनी है क्यों क्योंकि जिस टेस्ट के बारे में हम आज बात करने वाले हैं वो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है तो वो कुछ भी पॉइंट कोई वीडियो को आखरी तրक के देखना होगा तो चलिए स्टार करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे हैं हैं आप टेस्ट on Cements की तो कितने टाइप की टेस्ट होते मेरे पास बात अभी कागे करने वाले हैं लेकिन एक्चॉल में वो है क्या आपको कुछ करना नहीं है आपको सिमेंट रखना है हाथ पे और उसको रब करना है जब आप रब करेंगे उसको तो उसको कुछ लंस नहीं होने चाहिए लंस मतलब उसमें दरदरापन नहीं होना चाहिए या हम उस पर discuss करने वाले हैं, तो जो हमारे पास apparatus होना चीए, उस apparatus की मैं बात करूँ है यहाँ पर, तो आपके बस क्या क्या होना चीए, सिव लीड होना चीए, सिव होना चीए, विथ पैन, आपके बैलेंस वेट मसीन होना चीए, और सिमेंट बहुत जदा इंपॉर्टेंट है, सिमेंट भी होना चीए, और उसके बात मैं आपर देख रहा हूँ कि सिव सेकिंग मसीन, अगर सि जो भी cement लेना है आपको अगर टेस्ट करना है तो आपके बाँस क्या करना है आपको 100 g cement लेना है और 100 g कैसे आप measure करेंगे इस weight balance machine के थूरु आप क्या करेंगे 100 g cement को ले लेंगे अब उसके बाद हमको करना क्या होता है उसको shake करेंगे 15 मिनट तक 15 मिनट के shake करने के बाद जितनी cement इस पर बच जाएगी इस pen में वो क्या हो जाएगा आपका हम उसका weight measure कर लेंगे किस के तुरू इस weight balance machine के तुरू जो उसका weight है वो कितना होना चीए इस 100 gram cement का 10% से कम होना चीए अगर 10% से कम है इसका मतलब जो cement आप test कर रहे हो वो fine cement है अगर 10% से ज्यादा है मतलब उसकी fineness जो है वो खराब है तो ये तो हूँ आपका fineness cement अब हम बात करने वाले हैं आगे consistency test of cement ये जो है थोड़ा सा important है इसको समझना ही बहत ज़्यादा जरूरी है अब हम इसको समझेंगे कैसे मान लिजे कि आपका जो एक cement paste है वो बनाने के लिए जो water required होता है तो वो कितना percent होना चीए कितना water हम उसमें add करें है हमको वो देखना होता है तो वो चीज क्या होती है उसकी consistency होती है तो consistency का मतलब भी होता है कि आप जो इतना water आप उसमें add करने वाले है वो ताकि आपका जो paste बने वो क्या होना चीए standard होना चीए दूसरी चीज उसकी strength और workability ऐसी दोनों quality उसके अंदर होनी चीए ताकि वो जो paste है workability और strength के साथ perform कर सके तो वही चीज़ है यहाँ पर कि हमको water देखना पड़ते है कि हम कितना percent water उसमे add करेंगे तो इस टेक्निका पर हम क्या लिखा हो है the standard consistency of cement paste is defined as that consistency which will permit the wikart plunger to penetrate to a 0.5 to 7 mm from the bottom of the wikart mold मतलब आपके पास जो apparatus है उसमें हम mold लेंगे mold में क्या करेंगे जब cement mold में आप डाल दोगे paste को तो paste जो है penetrate करने का allow करेगा permit करेगा कितना bottom से 5 to 7 mm अगर वो चीज़ हो रहा है इसका बतलब जो आपका जो paste है वो ठीक है मैं आपको एक example देना चाहता हूँ तो इस example से आप समझेगे कोशिस कीजिएगा आप अगर कोई सबजी बना रहे हैं जिसमें आपको क्या करना है gravy वाली सबजी आप तयार करने तो आप directly उसमें पुरगा पूरा पानी तो नहीं डाल देते है या एक जग पानी डाल दिये ऐसा तो नहीं होता न तो अब होता क्या है वाँ पर आप उतना limited water उसमें add करते हो सब्जी में जितना आपकी gravy बन करके तयार हो जाए तो अगर आपने कम कर दिया तो सब्जी सूख जाएगी और अगर आपने जादा कर दिया तो सब्जी बैह जाएगी ताकि आपको इचले समझ में आ जाए मुझे आपर विकाट अपरेटर्स की जरुवत होती है अब हम आगे देखेंगे विकाट अपरेटर्स, स्टॉप वाच, प्लेंजर, ग्लास प्लेट, मोल्ड, एंड गेजिंग टाविल अब हमको देखना यह है कि वर्किंग इसका प्रोज़र क्या चीज़ होता है सबसे पहले तो मुझे 300 ग्राम सिमेंट लेना होता है उस 300 ग्राम सिमेंट को मैं क्या करूँगा उसमें 20-25% हम वाटर एट कर देंगे उस सिमेंट वेट का 20-25% हम उसमें वाटर एट करेंगे अब 20-25% ऐसा किसी बुक में कही पे लिखा नहीं है, कि आपको इतना परसेंट के रेशियो में या इतना ही water लेना है, हो सकता है कही पे 20 लिखा हो, कही पे 25 लिखा हो, या भी कही पे 30 लिखा हो, तो हम जो लेंगे basically 20-25% के बीच में लेंगे, अब उस percentage में water लेने के बाद क् 300 ग्रान सिमेंट में हम उसको add कर देंगे, और जैसे ही आप सिमेंट में पानी add करोगे, आपको इस top watch on कर लेना है, अब हमको करना क्या पूरा का पूरा सिमेंट पेस्ट तयार करना है, इस gaging towel के थूरू, उस paste को हम डाल देंगे इस mold में, इस top surface तक हम इसको क्या कर देंगे पूरा fill कर देंगे, अब इस mold को उठा करके हम किस पर रखेंगे, इस glass plate में रखेंगे, अब इस glass plate के बाद हम क्या करेंगे, यहां पर कुछ scale type का आपको दिख रहा होगा, यहां पर scale में reading लिखी हुई है, अब यह mold यहां पर हम रख देंगे, इस glass plate के साथ में, अब यहां पर से हम इसको क्या करेंगे, छोड़ देंगे, अब हम देखेंगे क्या चीज़ को, किस mold को हमें रख देंगे, और छोड़ने के बाद यह जितना ज़्यादा penetrate हो रहा है, 5-7 mm है, कितना time लग रहा हमको वो देखना है, उसके बाद कितना penetrate हुए, हमको वो चीज़ भी देख divided by weight of cement into 100, आपने जितना water उसमें add किया है, उसका weight, और उसके अपने जितना cement लिया है, उसका weight, इन दोनों के weight क्या करेंगे, आपस में divide करेंगे, और multiply करेंगे किस से, 100 से, तो क्या निकल जागा है आपर, यहाँ पर आपका निकल जागा standard consistency, तो यह जो formula है, आपका consistency, standard consistency नि जो आपने भी यहाँ पर calculation किया है, उसी calculation का हमको क्या करना रहेगा, report बनाना रहेगा, अब report में होता क्या, जो water आपने add किया था, वो जो ratio at 20 to 25% के बीच में आ रहा है, इसका मतलब आपका जो taste है, वो successful रहा है, अगर इस बीच में आपका taste क्या होता है, वो जो ratio at 20% से नी के बाल है, चार टम कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर रहेगा sample number, sample number मतलब आपके बास जो sample है, उसका numbering कर सकते हैं, जैसे आपने एक cement लिया, PPC का, एक LST का लिया, तो जो भी number आप करेंगे, उसके बाद सोर्स है, जिस location और जिस source है, आप जहाँ पर कर रहे हैं, उस location और च इंजिनियर के द्वारा, या फिर जो भी person इसको क्या कर रहे है, टेस्ट कर रहे है, इसको perform कर रहे है, चाहिए वो lab attendant हो, चाहिए कोई भी हो, तो उसको क्या हो कहाँ आपर, नाम अपना fill करेगा, अब देखते हैं कि इस table में हमको fill क्या क्या करना होता है, trial number, मतलब जितने ज्यादा बार आपने trial लिया है, तो उतने बार आप क्या करेंगे, उस चीज को यहाँ पर fill करेंगे, उसके बाद चलते हैं weight of cement में, तो weight of cement में जो minimum requirement होता है, वो 300 gram का होता है, तो यहाँ पर 300 gram भी ले सकते हैं, जितना भी weight अगर ले करके चल रहे हैं यहाँ पर, तो वो च यहाँ पर आप क्या करेंगे, note down करेंगे, उसके बाद water percentage, मतलब जो water अपने लिए उसका percentage कितना है, उस cement के comparison में, तो यहाँ पर water percentage भी लिख लेंगे, तो यहाँ पर क्या करेंगे, आप needle penetration लिखेंगे, कितना जादा needle क्या कर रहे है, penetrate हो रहा है उस mold में, उसको यहाँ पर रिखेंगे, note करेंगे, उसके बाद remarks में डाल देंगे, रिमार्स जानने के बाद आपका जो report है, पूरा तयार होते हैं, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, एक report को तयार करते हैं, consistency test का, तो यह था पूरा procedure, आपकी consistency test का, अब मैं बात करूँगा, initial setting time and final setting time, तो यह जो initial setting time ह हैं और final setting time है, इसको भी हम किसके थ्रू चेक करते हैं, विकाट apparatus के थ्रू चेक करते हैं, यहाँ पर हमको इन सारे चीजों की भी जरुवत होगी, बस होगा गया यहाँ जो needle होती है, वो change हो रहेगी, needle में क्या होती है, दो type के needle होते हैं, initial setting time के लिए हम लोग needle use करते हैं, final setting time होता है, उसके लिए हम इस needle को use करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है initial में, the time at which cement starts, hardens and completely losses its plasticity is called initial setting time of cement, मतलब जैसे ही हम cement पर water add करते हैं, तो वो क्या करेगा, वो अपनी plasticity तुरन के तुरन क्या करते हैं, loss करना चालू करते हैं, उसीज को हम क्या हो कहते हैं, initial setting time कहते हैं, उसके बाद हम देखेंगे final setting time में कि वो क्या बोलता है, जब cement पर water add करने के बाद, वो completely अपना plasticity loss कर चुका होता है, और hard हो चुका होता है final stage में, तो उस situation को हम क्या बोलेंगे, उस cement की final setting time बोलेंगे, तो यह जो था difference था, दोनों के बीच में, यहाँ पर आपको initial setting time और final setting time का detail समझ में आ गया होगा, कि कैसे क्या perform होता है, और दोनों के बीच का difference क्या होता है, अब elasticity और plasticity को समझते है, elasticity मतलब वो होता है, अगर आप किसी चीज को क्या कर रहे है, खीच रहे है, जैसे रबड हो गया, अगर रबड को मैं खीच रहा हूं, तो वो क्या हो जागा, उसको छोड़ने के बाद, वो वापस अपने shape और size में आ जाएगा, मतलब मैंने उस पर जब तक load लगाया था, external load, जिसको हम लोग tension load बोलते हैं, तो वो क्या हुआ, खीच गया, अपनी जगा से फैल गया, तो उसके shape और size में difference आया है, ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो रहे वो अपने form और अपने shape और size में वापस नहीं आ सकता, तो यह चीच होती ही, plasticity, तो वही plasticity क्या करता है, वो जैसे हम उस पर water rate करेंगे, तो वो lose होते चले आता है, और hard होना start होता है, तो जो hard होना start होता है, वो जो portion होता है, आपका initial setting time होता है, जब cement की plasticity totally loss हो चुकी होत होता है, तो उस चीच को हम उसकी final setting time बोलते है, अब मैं बात करूंगा compressive strength test on cement, compressive strength मतलब है कि इसको देखेगा, यह pain है, अब इस pain पर मैं क्या कर रहा हो, गर मैं load लगा रहा हो, तो यह compression होगा, और अगर मैं इसको खीचूंगा, तो यह tension हो जाएगा, तो जहाँ पर compressive force ल करने वाले हैं, यहाँ पर मैं क्या करो compressive test हो रहा है, यहाँ पर testing machine है, इस testing machine में जो cube दिख रहा है आपको, यहाँ पर क्या हो रहा है, compression लग रहा है उसके उपर, अब सेम चीच यहाँ पर भी follow होगी, जैसे मैंने brick पर perform किया था, सेम यहाँ पर हम cement के भी perform करेंगे, जैसे ह क्या होगा, इस पर हम load को बढ़ाते जाएंगे, तो आपको यहाँ पर एक value मिलेगी, जहाँ पर क्या हो जाएगा, यह crush हो जाएगा, या फिर तूड़ी आएगा, तो वो जो point होगा, इस cement का compressive strength होगा, वो किस moment पर जागर के, break हो रहा है या crush हो रहा है, वो जो cement है, वो cement कि किस में कितना है, तो वो चीज को हम को चेक करना होता है, क्या कि, comment में क्या होता है, यह compression member है, यह compression load को ले सकता है, इसलिए हम इसके compressive test करते हैं, परформ करते हैं, तो यह थी पूरी बाद test के उपर कि cement किस-किस type के test होते हैं, और उसको perform कैसे किया जाता है, तो इसके उपर powered by civil guru ji